आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है? Element with atomic number 111 might belong to the following group. तो देखो चार ऑप्शन गिवन है, क्रोमियम वाला ग्रुप, स्कैंडियम वाला, कॉपर वाला और टाइटेनियम वाला। ठीक है, सारे ये डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं इनके। तो डी ब्लॉक में कौन से ग्रुप में जो 111 atomic number है वो लाई कर सकता है। ठीक है, तो मैं इनकी atomic number अगर लिखूं कितने कितने हैं, तो क्रोमियम का atomic number 24 है, स्कैंडियम का 21 है और कॉपर का 29 है। चौथा ऑप्शन क्या है? टाइटेनियम, टाइटेनियम का है 22। ठीक है गाइस, तो देखो इन सब में अगर हम इनके आगे के एलिमेंट्स पता करना चाहते हैं तो कैसे पता चलेगा? इनमें हम जोड़ेंगे 18, 32, ठीक है, तो हमें पता चल जाएगा। तो गाइस देखो इनमें अगर हम ऐड करते हैं तो 111 किसमें आएगा? देखो पहले हम 18 18 ऐड करें अगर तो कितना आएगा? इसमें 40 आएगा, 18, सॉरी 18 नहीं 21, तो इसमें 39 आएगा, 39 आएगा इसमें। ठीक है, 24 वाले में कितना आएगा? 42 आ जाएगा। ओके, और 29 वाले में 47 और 22 वाले में 40। ठीक है गाइस, अब हम इसमें क्या ऐड करेंगे? अगला पहले 18 ऐड करते हैं, फिर उसके बाद हम 32 ऐड करते हैं। तो अगर 32 ऐड करेंगे तो इसमें कितना आ जाएगा? 3 और 2, तो ये हो गया 74। ठीक है गाइस, अब अगला क्या होगा? 74 के बाद जब इसमें मैं 32 ऐड करूंगा किसमें? स्कैंडियम वाले में, तो 57 आ जाएगा। ठीक है, इसमें मैं 32 ऐड करूंगा तो कितना आ जाएगा? 79, और अगर मैं इसमें ऐड करूंगा तो 72। अब मैं फिर से क्या ऐड करूंगा? फिर से ऐड करूंगा मैं 32। ठीक है, तो 32 ऐड करूंगा तो 74 में करूंगा तो 106, 57 में करूंगा तो 89, 79 में करूंगा तो 111, और इसमें 72 वाले में करूंगा तो 104। तो गाइस 111 किस में आ रहा है? कॉपर वाले में आ रहा है, तो इसलिए मैं यहाँ से बता सकता हूँ कि ये एलिमेंट कॉपर ग्रुप में प्रेजेंट हो सकता है। ठीक है गाइस, तो कॉपर ग्रुप में हो सकता है, तो ऑप्शन थ्री हमारा क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Thank you guys.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।